नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं, अगर किसी जातक का चंद्रमा लगन चार्ट में सप्तम भाव में स्थित है और अगर उसको चंद्रमा की महादशा आती है तो चंद्रमा की महादशा 10 साल में उसको क्या-क्या रिजल्ट देगी। देखिए, चंद्रमा की महादशा जब भी आती है तो चंद्रमा शासन करता है आपके मन पे और आपकी भावनाओं पे। तो आपकी भावनाओं में एक तेजी देखने को मिलेगी कहीं ना कहीं, और आपकी भावनाएं काफ़ी प्रबल होती हुई आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो चंद्रमा की महादशा में अक्सर आप अपने मन से ही सबसे ज़्यादा काम लेते हैं, अपनी भावनाओं से ही सबसे ज़्यादा काम लेते हैं। ऐसे में बहुत बार आपकी भावनाओं में आप बह जाएंगे, यानी जिस प्रकार की आपके मन होगा, जिस प्रकार की आपकी भावनाएं होंगी, आप वैसे ही काम करने लगेंगे। तो चंद्रमा का इफेक्ट डायरेक्टली आपके मन पे पड़ता है, आपके इमोशनल जो स्थिति आपके मन की उसके ऊपर पड़ता है। तो कहीं ना कहीं हम ये मान सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे निर्णय हमारे चंद्रमा की महादशा में होते हैं जो हमारे एक्चुअल में माइंड से नहीं होते हैं, वो मन से होते हैं सबसे ज़्यादा। तो आप अपने मन को जितना ज़्यादा अच्छा रखेंगे, जितना ज़्यादा पॉजिटिव रखेंगे, जितना ठीक रखेंगे, उतना ही ये पॉसिबिलिटी है कि चंद्रमा की महादशा में आपको प्रोग्रेस देखने को मिलेगी लाइफ में। अब बात हम अगर सप्तम भाव की करते तो सप्तम भाव देखिए पब्लिक का भाव है, और पब्लिक के भाव में जब भी चंद्रमा होंगे तो चंद्रमा एकदम दयालु ग्रह है, यानी आपको काफ़ी दयालु बनाते हैं, परोपकारी बनाते हैं, दूसरों के कल्याण के लिए आप काम करते हैं। भले ही आप अपना नुकसान कर लें, लेकिन आप दूसरे व्यक्ति का किसी का नुकसान नहीं करना चाहेंगे। अगर आपने किसी का नुकसान कर भी दिया तो आप बहुत जल्दी सॉरी बोल देंगे। तो ये जो स्थिति है चंद्रमा की, ये बेहद खास है। सप्तम भाव में जब भी चंद्रमा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको चाहने लगेंगे। चंद्रमा की महादशा में ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपसे कॉन्टेक्ट करेंगे जब भी उनको कोई हेल्प की ज़रूरत होगी। तो ऐसे जातकों को काफ़ी ज़्यादा आप परोपकारी बनते हुए देख सकते हैं, दूसरे लोगों की हेल्प करने में इनको ज़्यादा मजा आएगा। ये पॉलिटिक्स या ऐसे कार्यों की तरफ भी ज़्यादा रुझान दे सकते हैं। चंद्रमा की महादशा में बहुत सारे रिजल्ट इस बात पर डिपेंड करेंगे कि चंद्रमा आपकी कुंडली में कौन से भाव का स्वामी है और सप्तम भाव में वो कितना मजबूत स्थिति में बैठा हुआ है। अगर देखा जाए तो कालपुरुष के हिसाब से चंद्रमा सप्तम भाव में हो तो तुला राशि का, यानी हम ये मान सकते हैं कि शुक्र इस घर का नेचुरली कारक है, तो निश्चित रूप से इस भाव में चंद्रमा अच्छे रिजल्ट देने के काबिल होते ही होते हैं। लेकिन यहाँ पर चंद्रमा आपकी कुंडली में किस राशि में बैठे हुए हैं, कौन से नक्षत्र में बैठे हुए हैं, कौन से प्लेनेट के साथ बैठे हुए हैं, इसके अलावा कौन-कौन आपके सप्तम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, कौन-कौन सा ग्रह दृष्टि डाल रहे हैं, ये देखना बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ आपकी कुंडली में ओवरऑल जो स्थिति है प्लैनेट्स की वो क्या है और चंद्रमा कितने मजबूत सप्तम भाव में बैठे हुए हैं, उतना ही ज़्यादा अच्छे से आपको ये रिजल्ट दे पाएंगे। अगर चंद्रमा यहाँ पर मजबूत स्थिति में नहीं है, पीड़ित स्थिति में है, तो लाइफ में हर जगह आपको 10 साल में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। भले ही वो आपकी मैरिड लाइफ हो, भले ही आपका बिजनेस हो, भले ही आपकी एक पब्लिक इमेज हो, पब्लिक के साथ अगर आप जुड़ते हैं तो भी आपको परेशानियों का सामना करना ही पड़ेगा।
ऐसे में देखिए, सप्तम भाव में चंद्रमा हो तो जातक को प्रकृति प्रेमी बनाता है। जातक जानवरों से, यानी जो पालतू जानवर हैं उनसे प्रेम करने लगता है बहुत ही ज़्यादा, और वो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा दया करता है, करुणा रखता है, दया भाव रखता है हर किसी के प्रति। तो ऐसा जातक हमेशा प्रकृति को बचाने के लिए काम करने लगेगा, या वो पालतू जानवरों को बचाने के लिए या उनकी हेल्प करने के लिए काम करने लगेगा। तो ऐसा जातक हमेशा दयालु बन जाता है, परोपकारी बन जाता है। अब ये किसी का भी जब दुख दर्द सुनेंगे तो अपने लिए जो भी अपनी तरफ से सहायता बनेगी वो ये ज़रूर करेंगे इस प्रकार के जातक। तो कभी-कभी आपको पब्लिक में बहुत ज़्यादा नेम फेम मिल सकता है चंद्रमा की महादशा में, और चंद्रमा की महादशा आपकी जो इमेज है पब्लिक में, पब्लिक इमेज को बहुत अलग तरीके से पेश करती है, आपको एक बहुत अच्छे करेक्टर के साथ दिखाती है। तो कहीं ना कहीं लोग आपकी ज़्यादा से ज़्यादा तारीफ करेंगे इस प्रकार की महादशा में। अब चंद्रमा का संबंध हमारी रचनात्मकता से है, क्रिएटिविटी से है। इस वजह से चंद्रमा जब भी सप्तम भाव में होंगे तो चंद्रमा ज़्यादा से ज़्यादा आपकी सर्जन क्षमता को मजबूत करेंगे, आपकी कार्यशैली पर आपकी रचनात्मकता का, आपकी सर्जन क्षमता का प्रभाव अधिकतम देखने को मिलेगा। तो जातक भले ही वो एजुकेशन वाइज अगर देखा जाए तो उतना काबिल नहीं है, लेकिन चंद्रमा की अगर उसको महादशा आ जाती है तो जातक में बहुत सारे गुण ऐसे डेवलप हो जाएंगे, उसमें ऐसी सर्जन क्षमता डेवलप हो जाएगी कि वो हर काम को बहुत ही ईजी वे में कर लेगा। अगर वो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, बहुत ज़्यादा सक्षम नहीं है, तो भी वो अपनी काबिलियत को इतना ज़्यादा बढ़ा लेता है सर्जन क्षमता की वजह से कि वो हर काम को बहुत ज़्यादा ईजी बना लेता है डेली लाइफ में। अब सप्तम भाव है वो आपकी एक इमेज को शो करता है, वो कहीं ना कहीं पब्लिक में आपकी एक इमेज को दिखा रहा है। तो ऐसी जो इमेज है आपकी, उसकी वजह से लोग आपकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ करने लगेंगे, लोग आपकी बातों को बहुत ज़्यादा फॉलो करने लगेंगे, लोगों को कोई भी प्रकार की सलाह चाहिएगी या कोई एडवाइस चाहिएगी तो लोग आपके पास आने लगेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। तो इससे आपका जो नेटवर्क है, आपकी जो कनेक्टिविटी है वो बहुत लोगों से हो जाती है और बहुत लोग आपको चाहने लगते हैं। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर जो चंद्रमा ने जो सर्जन क्षमता दी है उसकी वजह से एक हम इस तरह से आपको देख सकते हैं, जैसे एक ऑलराउंडर व्यक्ति होता है, उसको आप कोई भी काम दीजिए वो उसको बहुत बेहतर तरीके से अंजाम देगा। साथ ही साथ इस प्रकार का जातक जिसके भी सप्तम भाव में चंद्रमा स्थित हो तो उसको सफ़ेद चीज़ों से संबंधित बिजनेस करना ज़्यादा बेहतर रहेगा, जैसे कि दूध है या और भी ऐसी चीज़ें या मिठाई से संबंधित काम कर सकते हैं आप लोग। तो इस प्रकार का जो बिजनेस है वो करना ज़्यादा उत्तम रहेगा। पानी से संबंधित बिजनेस भी कर सकते हैं। साथ ही साथ ये जो चंद्रमा है कहीं ना कहीं आपकी भावनाओं पर शासन करेगा और सप्तम भाव आपके जीवन साथी का है। इस वजह से आप इमोशनली बहुत जल्दी अपने पार्टनर से कनेक्ट होते हैं और पार्टनर का जो आपको सपोर्ट मिलता है वो बहुत ज़्यादा मिलता है। तो जातक अपनी मैरिड लाइफ को काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर पाता है। हालांकि अगर चंद्रमा अच्छी स्थिति में नहीं है तो काफ़ी बार मैरिड लाइफ में उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। अगर बिजनेस भी कर रहे हो तो बिजनेस में भी उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। लेकिन आपके लिए चंद्रमा की जो ये दशा है काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल तरीके से काम करेगी।
अब चंद्रमा यहाँ से आपके लगन को देख रहे होते हैं। अगर लगन आपका चंद्रमा का अगर मित्र ग्रह का है तो निश्चित रूप से आपकी एक अच्छी छवि जनता में, लोगों में चंद्रमा दिखाते हैं। साथ ही देखिए चंद्रमा का संबंध जो आप क्रिएटिविटी वाले जो काम करते हो, जैसे ड्राइविंग है, पेंटिंग है, या कुछ लिखना हो गया, कुछ बोलना हो गया, या कोई कविता लिखना हो गया, कहानी लिखना हो गया, कोई उपन्यास वगैरह लिखना हो गया, इन सब में बहुत ज़्यादा सफलता देगा। तो हो सकता है कि आप एक कहानीकार बन जाए, आप बहुत अच्छे कवि बन सकते हैं, बहुत अच्छे वक्ता बन सकते हैं आप पब्लिक में। तो कभी-कभी आप अपनी जो मुहावरेदार भाषा है उसका प्रयोग भी करेंगे जब आप जनता के सामने कुछ बोलेंगे या कोई भाषण देंगे तो। तो ये जो इमेज है कहीं ना कहीं आपकी ओवरऑल इमेज को तो चंद्रमा प्रभावित कर ही रहे हैं, साथ ही साथ उसमें आपकी जो सर्जन क्षमता है उसकी वैल्यू और ऐड कर रहे हैं चंद्रमा यहाँ पर। तो इस वजह से आपकी कार्य क्षमता में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि हो जाती है, या आपकी क्रिएटिविटी में बहुत ज़्यादा वृद्धि होने की वजह से आप बहुत सारे मल्टीपल क्षेत्रों में अच्छा काम कर सकते हो। तो यहाँ पे चंद्रमा आपको मल्टी टैलेंटेड बनाने का भी काम करते हैं। अब चंद्रमा इस प्रकार की स्थिति में बैठे हुए हैं तो निश्चित रूप से आप किसी के लिए भी गलत नहीं करना चाहेंगे। आप हमेशा परोपकारी दृष्टिकोण से देखेंगे दूसरों को, दूसरों की हमेशा मदद करना चाहेंगे। हर समस्या में आप किसी ना किसी तरीके से आप उन लोगों के लिए हेल्प करने को रेडी रहेंगे। तो ये जो चंद्रमा की एक स्थिति है सप्तम भाव में, चंद्रमा की स्थिति बेहद खास होगी। अब देखिए यहाँ चंद्रमा, अगर आप लोग अनमेरिड हैं तो चंद्रमा की महादशा अगर आपको आती है और चंद्रमा की महादशा में आप अगर मैरिज करते हैं तो आपको ऐसा जीवन साथी मिलेगा जो आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेगा, आपको पूरा पूरा सपोर्ट करेगा। हालांकि आपको एक दूसरे के ऊपर डिपेंड काफ़ी ज़्यादा रहना पड़ेगा। साथ ही साथ देखिए ऐसे जो जातक होते हैं वो हमेशा दूसरे लोगों का साथ चाहते हैं, यानी सोशल बहुत ज़्यादा होंगे वो। तो चंद्रमा की महादशा सप्तम भाव की आपको ज़्यादा से ज़्यादा सोशल बनाएगी। तो कोई भी जब आप काम करेंगे आप सबको साथ लेके चलेंगे, पूरी पब्लिक को साथ लेके चलेंगे, जनता का भी आप साथ साथ में सोचेंगे, लोगों के बारे में भी आप साथ साथ में सोचेंगे। अब चंद्रमा आपकी माता को रिप्रेजेंट करता है, तो चंद्रमा के द्वारा माँ को रिप्रेजेंट करने की वजह से हो सकता है कि आपकी जो पब्लिक इमेज है या आपका जो बिजनेस है या जिस प्रकार से भी आपकी मैरिड लाइफ है उसमें आपकी मदर का योगदान भी बहुत अहम होगा। और साथ ही साथ कहीं ना कहीं आपकी मदर का जो इन्फ्लुएंस है आपके ऊपर वो काफ़ी गहरा पड़ेगा। अब ये चंद्रमा की महादशा आती है दस साल की। दस साल की ये जो महादशा है इसमें काफ़ी अच्छे परिणाम आप लोग प्राप्त कर सकते हैं चंद्रमा से। अगर चंद्रमा यहाँ अच्छी स्थिति में बैठा हुआ है तो काफ़ी आप नेम फेम प्राप्त करेंगे, काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिविटी अपनी लाइफ में ऐड करेंगे और उसका यूज़ करेंगे आप अपनी और दूसरों की लाइफ को बेहतर बनाने में।
साथ ही साथ देखिए, आपकी भावनाओं पर चंद्रमा शासन करते हैं, काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को इमोशनल बना देते हैं। तो ऐसे केस में चंद्रमा आपको ज़्यादा से ज़्यादा परोपकारी बनाएगा, दयालु बनाएगा। तो दूसरों की जो समस्याएं हैं उनको आप अच्छे से समझ पाएंगे, दूसरों की समस्याओं को आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। तो ये सारे रिजल्ट चंद्रमा जब भी सप्तम भाव में स्थित हो और अगर उनकी महादशा आती है तो आप लोगों को देते हैं। अब इस प्रकार के रिजल्ट आप लोगों को मिले हैं या नहीं, ये आप मुझे ज़रूर बता सकते हैं वीडियो के कमेंट बॉक्स में। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।